चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Pammi ki rasoi में आप सबका स्वागत है। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। पहले हम इसका मसाला तैयार करेंगे। तो ये मैंने आधी कटोरी दही ले ली, उसमें डाल दिया वन टीस्पून हल्दी पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून मिर्ची पाउडर। अब हम इन मसालों को दही में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमने मसालों को मिला दिया। इसमें अब अभी हम नमक नहीं डालेंगे, नमक डालने से ना दही पानी छोड़ने लगेगा। फिर हम इसमें डाल देते हैं वन टेबल स्पून कसूरी मेथी, इसे भी हम इसमें मिक्स करके अब इसे साइड कर देते हैं। ये कढ़ाई में ऑयल गर्म हो गया। अब इसमें डाल दूँगी मैं वन टीस्पून जीरा और ये चॉप किया हुआ दो बड़े साइज़ का प्याज। अब हम इसे चलाते हुए ऐसे ही भून लेंगे। देखिए अब इसमें डाल देते हैं अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, जिसे हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया था। इसे ऐसे चलाते हुए भून लेंगे। जब लहसुन का जो है कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, फिर इसमें हम ये दही वाला मसाला डालेंगे। देखिए हमारा ये प्याज और भुन गया है। अब हम इसमें ये मसाले को ऐड कर देते हैं और इसे हमें लगातार चलाते रहना है, नहीं तो दही फट जाएगा। देखिए ऐसे करके जब तक एक उबाल नहीं आ जाता हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। दही में उबाल आने लगा है, ये देखिए, और दही हमारा फटा भी नहीं। अब हम इसमें डाल देते हैं ये ग्रेट किया हुआ टमाटर और इसे भी थोड़ा सा हम चला लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक कटोरी ये हरा मटर और इसे थोड़ा सा चला के फिर हम इसे पकने देंगे। देखिए हमने मसाले और टमाटर को अच्छे से मिक्स कर दिया। अब इसे दो, दो मिनट जो हम इसे ढक के पका लेंगे। दो मिनट हो गया है और टमाटर हमारा जो है ना लगभग में आधा जो है ना वो कुक हो गया है। देखिए ऐसे चलाते हुए हमें अच्छे से मसाले और टमाटर को भून लेना है। अगर हम मसाला भून के मटर डालते ना तो फिर ये मटर जो है उतना अच्छे से नहीं सॉफ्ट होता। देखिए मस जो मटर हमारा है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब थोड़ी देर इसे हम और चला लेते हैं, फिर हम इसमें ग्रेवी डालेंगे। ये हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें ग्रेवी डाल देते हैं। देखिए इसे ग्रेवी आप अपने हिसाब से रखिए जितना आपको डालना है। मैंने इतना ग्रेवी रखा है क्योंकि फिर ये बाद में इसे हमें और भी पकाना है। फिर हम इसमें डाल देते हैं पनीर। पनीर डाल के और हम इसमें डाल देंगे टू टीस्पून गरम मसाला। देखिए हमारा जो है सब्जी में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं हरा धनिया। हमारा सब्जी बनके तैयार हो गया है। फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है। Okay bye.